इलेवेंथ क्लास बेटा नेक्स्ट टॉपिक जो हम करने जा रहे हैं that is geo stationary satellite satellites क्या होते हैं आपने पढ़ा हुआ है पहले ही। नेचुरल सैटेलाइट्स होते हैं, उसके बाद आपके पास आर्टिफिशियल सैटेलाइट बने। आर्टिफिशियल सैटेलाइट्स में भी हमारे पास अलग अलग कैटेगरीज हैं, उनमें से एक जो कैटेगरी है that is geo stationary satellite. Geo का मतलब होता है अर्थ के साथ रिलेटेड, स्टेशनरी मतलब रुका हुआ। वैसे तो नॉर्मली जो सैटेलाइट रिवॉल्व करेगा तो वो रुक नहीं सकता, बट अगर जो है सैटेलाइट की जो रोटेशन है वो अर्थ की रोटेशन के इक्वल हो जाती है, क्योंकि अर्थ भी अपने एक्सिस के अराउंड घूमती है, 24 घंटे में एक चक्कर कंप्लीट करती है। और अगर सैटेलाइट भी अर्थ के अराउंड 24 घंटे में चक्कर कंप्लीट करता है तो वो आपको रुका हुआ दिखता है, क्योंकि अर्थ की जो एंगुलर वेलोसिटी है और सैटेलाइट की जो एंगुलर वेलोसिटी है वो दोनों एक दूसरे के इक्वल रहती हैं। डेट्स वाई कि हमें अगर हम अर्थ से उस सैटेलाइट को देखते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि वो सैटेलाइट जो है वो मूव नहीं कर रहा, वो रुका हुआ है। नॉर्मली आप फील करते हो जैसे कि मून मूव कर रहा है, सन मूव कर रहा है, बट क्योंकि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट जो है उसकी वेलोसिटी इक्वल रहती है दोनों अर्थ की और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स की, तो वो सन या मून की तरह हमें अपनी पोजीशन को चेंज करता हुआ फील नहीं होता है। डेट्स वाई कि it is called geo stationary satellite. अब जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स मतलब वो सैटेलाइट्स हैं जिनका टाइम पीरियड जो है वो 24 आवर्स का होता है। रोटेशन उसकी जो है एक सर्कुलर ऑर्बिट में जो उसकी रोटेशन है वो 24 घंटे में कंप्लीट होती है। अब जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की हाइट कितनी है वो हाइट हम निकाल सकते हैं। जैसे हमने पहले हाइट का फार्मूला किया है तो उस हाइट के फार्मूले के अकॉर्डिंगली वहां पर टाइम की वैल्यू जो है वो 24 घंटे पुट करेंगे और सेकंड्स में वैल्यू पुट करनी है तो 24 घंटे का मतलब 24 मल्टीप्लाई बाय 3600, ये इतने सेकंड्स बन गए। तो आपके पास ये रेडियस 6400 किलोमीटर, उसके बाद आपके पास एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और नीचे 4 पाई स्क्वायर। हम ये पूरा रिलेशन जो निकाल रहे हैं, यूनिट्स जो डिस्टेंस के ले रहे हैं वो किलोमीटर्स में ले रहे हैं, तो उस हिसाब से आपके पास जो आंसर आएगा, माइनस आर था तो ये रेडियस को माइनस किया है, you will get the value 35,930 kilometre. तो अप्रॉक्सीमेटली अगर हम बात करें तो 36,000 किलोमीटर हाइट होती है। तो इस हाइट के ऊपर अगर सैटेलाइट रोटेट करता है, रिवॉल्व करता है अर्थ के अराउंड, तो ये जो है वो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होगा, वो हमें मूव करता हुआ दिखाई नहीं देता। तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के कुछ अपने बेनिफिट्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, और दूसरे जो टाइप्स हैं उनके कुछ अपनी बेनिफिट्स हैं। तो पहले हम बात करेंगे कि जियो स्टेशनरी सैटेलाइट्स की क्या बेनिफिट्स हैं।
तो पहले हम कंडीशंस की बात कर लेते हैं यहाँ पर, उसके बाद हम यूजेस की बात करेंगे। तो कंडीशंस जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के, के लिए क्या है? It should revolve in the orbit concentric and coplanar with the equatorial plane. जो अर्थ का इक्वेटोरियल प्लेन होता है उसके साथ जो अर्थ का जो ऑर्बिट है वो कंसेंट्रिक भी होगा, यानी कि दोनों के सेंटर सेम होंगे, और कोप्लेनर होंगे, यानी कि एक ही प्लेन में दोनों रोटेट करेंगे। उसके बाद its sense of rotation should be same, तो उनकी, उसकी जो रोटेशन है उसकी डायरेक्शन जो है वो सेम होनी, ऐसा नहीं है कि दोनों की वेलोसिटी सेम हो बट डायरेक्शन जो है वो अपोजिट हो तो फिर तो वो जियो स्टेशनरी नहीं बनेगा। सो वेलोसिटी भी सेम होनी चाहिए और वेलोसिटी के साथ साथ डायरेक्शन भी सेम होनी चाहिए। तो जो अर्थ की रोटेशन है वो वेस्ट टू ईस्ट होती है, यानी कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में होती है। तो उसी तरह से जो है सैटेलाइट, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट भी इसी डायरेक्शन में मूव करना चाहिए। Its period of revolution around the earth is same as that of the earth around its axis, जो कि 24 घंटे का है तो उसके इक्वल होना चाहिए। और ये सारी कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं अगर हाइट जो है वो 35,930 किलोमीटर हाइट के ऊपर सैटेलाइट हो तो। अब इसके यूजेस क्या हैं? यूजेस की बात करते हैं तो सबसे पहले ये कम्युनिकेशन पर्पस के लिए यूज़ होता है। जो टीवी ट्रांसमिशन होती है या रेडियो ट्रांसमिशन होती हैं तो उन सब में जो है इसका यूज़ होता है। यानी कि जो सैटेलाइट कहते हैं ना, सैटेलाइट के थ्रू सिग्नल आ रहा है, तो वो इस तरह के सैटेलाइट, जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से ही आपको सिग्नल मिलता है। उसके बाद जियो स्टेशनरी सैटेलाइट है यूज़ फॉर वेदर फोरकास्टिंग। जो वेदर फोरकास्टिंग, मौसम कैसा रहेगा अगले हफ्ते, अगले दो दिन में, तो वहाँ पर हम वेदर की स्टडी करने के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। Then geostationary satellite are employed for studying the upper region of atmosphere, क्योंकि हाइट ज़्यादा है तो ज़्यादा हाइट होने की वजह से जो है एटमॉस्फेयर के अपर जो रीजन है, अपर पोर्शन जो है एटमॉस्फेयर का, तो उसकी स्टडी हम इससे कर सकते हैं। तो सोलर रेडिएशंस की स्टडी में भी यूज़ होता है इसका। Then they are use for the study of the cosmic ray. तो कॉस्मिक रे जो कि स्पेस से अर्थ की तरफ आती हैं, उनकी रिसर्च या उनकी स्टडी के लिए भी यूज़ होता है। तो बाकी दो तीन लास्ट वाले तो वो तो रिसर्च पर्पस के लिए हैं, बट आपके जो डेली लाइफ में यूज़ होने वाला है वो कौन सा है कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट और वेदर फोरकास्टिंग में इसका यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पोलर सैटेलाइट। तो पोलर सैटेलाइट थोड़ा सा डिफरेंट होगा जियो स्टेशनरी सैटेलाइट से। ये पोल्स के राउंड रोटेट करता है। जैसे अगर हम इस चीज़ को अर्थ मान के चलते हैं तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट इस एक्सिस के राउंड चलेगा और पोलर सैटेलाइट जो है वो यहाँ से रोटेट करेगा इस डायरेक्शन में। तो डेफिनेशन की बात करेंगे तो satellite that revolve in polar orbit around the earth is called polar satellite. तो पोलर सैटेलाइट की जो हाइट होती है वो अप्रॉक्सीमेटली 250 किलोमीटर्स होती है। तो ये इतनी हाइट के ऊपर ही रोटेट करता है। तो इस हाइट के ऊपर रोटेट करने का मतलब कि हाइट कम है तो उसकी वेलोसिटी भी ज़्यादा होती है और ये बड़ी जल्दी ही जो है अपना अराउंड द अर्थ जो अपना रोटेशन जो है उसको कंप्लीट कर लेता है। अब इसके यूजेस क्या हैं? क्योंकि ये अर्थ के ज़्यादा क्लोज हैं तो polar satellite are use for record the land and sea temperature. तो अर्थ के पास जैसे जियो स्टेशनरी था, outer region of the atmosphere की स्टडी करने के लिए यूज होता था, ये ग्राउंड की या लोअर लेवल के ऊपर स्टडी करने के लिए यूज होता है और लैंड या सी के टेम्परेचर को मेजर कर सकते हैं। उसके बाद they are use for monitor the green house effect. Green house effect को मेजर करने के लिए या उसको स्टडी करने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। एंड देन वेदर फोरकास्टिंग में इसका यूज़ होता है। उसके बाद जो है थर्ड पॉइंट लिखा हुआ है, the solar satellite are use for the various military purpose, क्योंकि हाइट इसकी कम होती है, हाइट कम होने की वजह से जो है अर्थ सरफेस की अच्छी जो इमेजेस हैं ये कैप्चर कर पाता है, जिसकी वजह से जो है कहते हैं कि इसका मिलिट्री पर्पस के लिए यूज़ होता है। आजकल जैसे कई बार आपने सुना होगा कि बताते हैं कि इस एरिया में ये आर्मी की मूवमेंट हो रही है, ये हो रहा है वगैरह, कुछ इस तरह से जो आपकी स्टडी होती है वो आप पोलर सैटेलाइट के थ्रू कर सकते हो। तो रिमोट सेंसिंग के लिए भी इसका यूज़ होता है। तो ये इसके कुछ यूजेस थे पोलर सैटेलाइट के। तो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट के अपने यूजेस हैं, पोलर सैटेलाइट के अपने यूजेस हैं, तो ये दोनों ही आपने बेटा करने हैं। उसके बाद कम्युनिकेशन सैटेलाइट की बात करते हैं, तो पहले ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं कि कम्युनिकेशन सैटेलाइट बेसिकली कौन से होते हैं, वो जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होते हैं और उनकी जो हाइट होती है, यहाँ पर भी देखो लिखा हुआ है thirty five thousand nine thirty kilometre above the surface of earth. तो इस हाइट के ऊपर होने की वजह से ये अप्रॉक्सीमेटली जो कहते हो कि आप सेम पोजीशन के ऊपर ही रहेंगे, तो सेम पोजीशन के ऊपर रहने की वजह से जो है ये कम्युनिकेशन के लिए हम इसका यूज़ करते हैं। जैसे आप घरों में अपने डिश एंटीना लगा देते हो तो डिश एंटीना की डायरेक्शन तो बार बार चेंज नहीं करते हो ना, तो वहाँ पर क्या होता है कि वहाँ पर जो सैटेलाइट जिसकी तरफ हमने अपने डिश एंटीना को डायरेक्शन जो की होती है वो एक जियो स्टेशनरी सैटेलाइट होता है, और जियो स्टेशनरी सैटेलाइट की तरफ एक बार उसको सेट कर दिया तो हमें उसको बार बार मूव करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सैटेलाइट और अर्थ दोनों इक्वल टाइम पर आगे की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट बेटा लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का भी और इस यूनिट का, इसके बाद ये यूनिट कंप्लीट हो जाएगी, that is the weightlessness. Weightlessness किसको बोलते हैं कि वेट अगर ख़त्म हो गया तो उसको हम वेटलेसनेस बोलते हैं। तो वेट बेसिकली क्या होता है, वो that is a force with which the earth attract the object towards its surface और इट्स सेंटर। तो अर्थ की तरफ जो फोर्स लगेगी वो फोर्स किसके बराबर होगी? मास इनटू एक्सेलेरेशन। एक्सेलेरेशन कौन, कौन सी होगी? एक्सेलेरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। अगर acceleration due to gravity zero हो जाए किसी भी वजह से, तो वहाँ पर हमारे पास जो कंडीशन होती है that is weightlessness. The apparent loss in the weight of the body when it fall freely under gravity. अगर ग्रेविटी की वजह से वो फ्रीली मूव कर रही है, नीचे की तरफ गिर रही है, तो उस टाइम पर उसकी जो सिचुएशन होती है डेट इज वेटलेसनेस। क्योंकि, अ, आपने अपेरेंट वेट इन लिफ्ट पढ़ा था ना, तो वहाँ पर जो अपेरेंट वेट डिक्रीज होता है जैसे हम नीचे आते हैं, और एक्सेलेरेशन जो है नीचे आने की अगर जी के इक्वल हो जाए तो वेट जीरो हो जाता है अपेरेंट वेट ऑब्जेक्ट का। तो वही कंडीशंस हैं। तो अलग-अलग सिचुएशन जहाँ पर वेटलेसनेस एग्जिस्ट करती है वो कौन सी है? पहला तो हो गया when bodies are at null point of the outer space. Outer space में किसी बहुत दूर चले जाते हो कि यहाँ पर कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी प्लेनेट का ग्रेविटेशनल इफेक्ट नहीं है, तो ऐसी सिचुएशन में वहाँ पर वेटलेसनेस होगी। दूसरा है when object fall freely under gravity. जैसे हमने पहले ऊपर बात की तो अपेरेंट वेट किसके बराबर होता है? M G minus A. Whenever A becomes equal to G, weight will be equal to zero. तीसरा केस होता है सैटेलाइट के अंदर अगर आप, अ, बैठे हुए हो तो ऐसी सिचुएशन में सैटेलाइट के अंदर वेटलेसनेस की कंडीशन होती है। कारण क्या है? ग्रेविटी तो होती है वहाँ पर, बट उस सिचुएशन में जो है क्योंकि सैटेलाइट रिवॉल्व कर रहा है अर्थ के अराउंड, तो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपस में एक दूसरे के इक्वल होती हैं, जिस वजह से उसके ऊपर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन एक्स्ट्रा कोई नहीं लग रही है, जिस वजह से वहाँ पर भी हमें फील होता है सैटेलाइट के अंदर वेटलेसनेस फील होती है। तो ये आपने स्टडी कर लेना है बेटा इसको थोड़ा सा। तो ये आपका चैप्टर, आपका यूनिट कंप्लीट हो गया है। कोई डिफिकल्टी हो तो आप मेरे से बात कर सकते हो। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट यूनिट शुरू करेंगे अपना।